नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर विद्यासागर हैदराबाद से बात कर रहा हूँ। मैं एक पीडियाट्रिक ऑर्थोपेडिक सर्जन हूँ। तो आज हम बात करेंगे बोलेक्स के बारे में। यह सबसे कॉमन चीज़ है जो बच्चों में पाई जाती है, स्पेशली अगर बच्चे एक साल से तीन साल के बीच में हैं। वो एज ग्रुप ये है जब बोलेक्स को कॉमन और नॉर्मल माना जाता है, यानी ये बच्चे जो क्लब बोलेक्स के साथ हैं ये अपने आप नॉर्मली इम्प्रूवमेंट होने का चांसेस ऑलमोस्ट 90 परसेंट रहता है। तो उसमें हम कैसे पता लगाया जा सके, जैसे मैं पेरेंट हूँ कि मुझे पता लगे कैसे कि ये बोलेक्स मेरा नॉर्मल है या एबनॉर्मल है। तो सिंपल चीज़ें हैं, अगर वो बोलेक्स दोनों तरफ हैं यानी समान है, सेम है दोनों तरफ, देखने में भी ऑलमोस्ट सेम है, तो हो सकता है कि ये नॉर्मल फिजियोलॉजिकल बोला जाता है इसको, नॉर्मल फिजियोलॉजिकल बोलेक्स हो। बट अगर आप देख रहे हैं कि असामान्यता है, यानी एक तरफ ज़्यादा है एक तरफ कम है, या एक तरफ है ही नहीं और एक ही तरफ आपको दिख रहा है। और दूसरी चीज़ ये है कि अगर आपको लगे कि टाइम के साथ ये जैसे छः महीने हो गए, साल भर हो गए और ये चीज़ बढ़ ही रही है, तो अगर ये बढ़ रही है तो हो सकता है ये नॉर्मल नहीं है। क्योंकि हम लोग क्या एक्सपेक्ट करते हैं, समान है दोनों तरफ और इम्प्रूव हो रही है तो वेट किया जा सकता है। एक बार हम लोग तीन चार साल तक अगर आ गए हैं और फिर भी बोलेक्स है तो वो भी नॉर्मल नहीं है। तो अगर बोलेक्स को नॉर्मल बोला जा सकता है तो वो एक सौ तीन साल के बीच में ही, जब वो समान हो और बढ़ नहीं रहे हैं टाइम के साथ। और दूसरा जो बोलेक्स है जो चार साल के बाद भी है और बढ़ रहा है, तो ये कभी-कभी उसको ब्लाउंट्स बोला जाता है और इसका कोई रीज़न नहीं है। बट अगर बच्चे जल्दी चलना सीख रहे हैं और स्पेशली अगर बच्चा काफ़ी मोटा है तो ये हो सकता है। तो ये दो रिस्क फैक्टर्स बोलते हैं, मोटापन और जल्दी चलना, अर्ली वॉकिंग। तो अगर ये है तो इन्फेंटाइल ब्लाउंट्स यानी बचपन में आने वाला ब्लाउंट्स डिजीज़ इनमें कॉमन है। बाकी अगर चोट लग के हुआ है या बचपन में पैर का इन्फेक्शन की वजह से हुआ है तो उसका बिल्कुल इलाज अलग है, ट्रीटमेंट अलग है, उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे। तो ब्लाउंट्स का जो है ट्रीटमेंट अगर पहले ही शुरू किया जाए, जैसे कि तीन साल के अंदर अंदर, तो हम लोग बेल्ट्स हैं जो पैर में जूते आते हैं वो ट्राई कर सकते हैं, जिससे काफ़ी हद तक इम्प्रूवमेंट भी देखा जा सकता है और चीज़ अपने आप रिवर्स हो जाती है। बट अगर बेल्ट के साथ भी बढ़ रही है या बेल्ट यूज़ करने के बाद भी तीन साल के बाद अगर वो प्रॉब्लम है तो जनरली एक सर्जरी है जिसको हम लोग ऑस्टियोटोमी बोलते हैं। और नया एक तकनीक आया है जिसको हम लोग ग्रोथ मॉडुलेशन बोलते हैं, जिसमें छोटे-छोटे क्लिप्स लगाए जाते हैं घुटने के बाहरी वाले हिस्से में, जिससे अर्ली स्टेज में करेक्शन होने का चांसेस अच्छा रहता है। बट अगर ये भी काम नहीं कर रहा है तो ऑस्टियोटोमी है, जब हड्डी कट करके उसको एंगल सेट किया जा सकता है एंड फिर बच्चे के पैर में प्लास्टर आता है चार से छः हफ्ते।
और उसके बाद बच्चे को अच्छे से चलाया जा सकता है। कभी कभी रेयर सिचुएशन में कुछ लोग हैं जो ट्रीटमेंट नहीं करा पाते हैं और फिर आठ साल या चार साल के बाद उनको देखते हैं, तो इन बच्चों में ना क्या है, रिस्क का रिकरेंस होने का रिस्क काफ़ी ज़्यादा रहता है, यानी चीज़ें आप करेक्शन के बाद भी फिर से आने का चांसेस ज़्यादा रहता है, क्योंकि वहाँ पे जो घुटने के अंदर भाग है वहाँ पे ग्रोथ डिस्टर्बेंस आ जाता है, सही से बढ़ नहीं पाता है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम परमानेंट भी हो सकती है। तो अर्ली इलाज और अर्ली चेकअप के काफ़ी सारे फ़ायदे हैं, ये चीज़ मैं हाईलाइट करना चाहता हूँ। और इम्पॉर्टेंट है, अगर एक बार पता लग जाए कि ये नॉर्मल है या एबनॉर्मल है तो ट्रीटमेंट और इलाज भी काफ़ी ईजी हो जाता है और पेरेंट्स की काफ़ी टेंशन चली जाती है उसी में। अगर नॉर्मल है तो फिर आपको डरने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि टाइम के साथ अपने आप करेक्शन आ जाएगा। तो चार के बाद भी अगर बोलेक्स है तो वो नॉर्मल नहीं है। तो फिर कॉमनली हमारे इंडिया में क्या है, vitamin D deficiency, nutritional rickets बोलते हैं, जो बहुत ही बच्चों में साधारण बीमारी है, होता है, स्पेशली लोअर सोशल इकोनॉमिक जो स्टेटस के बच्चे हैं, तो उनमें <clears throat> ओवर क्राउडिंग जहाँ रहता है, जहाँ सनलाइट एक्सपोजर कम है, ऐसी हालात में क्या है, विटामिन डी की कमी हो सकती है। बट उसका इलाज सीधा सीधा है, अगर विटामिन डी की कमी है तो विटामिन डी अगर बच्चे को दिया जाए चार से छः हफ्ता और छः से आठ हफ्ता, और उसके साथ साथ कैल्शियम भी दिया जाए तो ऑलमोस्ट फुल रिकवरी एक्सपेक्टेड है और बोन्स पूरे अपने आप, बोन्स का करेक्शन तो आपको इमीडिएटली तुरंत नहीं आएगा, बट बच्चे का जो है हालत जो है, जो जनरली वीक रहता है, भूख नहीं रहता है, ये सब मिट जाएगा, बच्चा काफ़ी एक्टिव हो जाएगा, चलने फिरने लगेगा। एंड जो करेक्शन जो है बोलेक्स का वो धीरे धीरे ही आएगा टाइम के साथ, तो उसको लिए काफ़ी छः महीना साल भर टाइम लगता है, तो थोड़ा उसके लिए पेशेंस भी ज़रूरी है। और कभी-कभी बच्चों को इंजरी की वजह से आ सकती है, यानी चोट लग के ग्रोथ डिस्टर्बेंस आ सकता है, तो उसका ट्रीटमेंट एकदम अलग है एज के हिसाब से और ग्रोथ डिस्टर्बेंस कितना है उसके हिसाब से है। तो अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं। थैंक यू, नमस्कार।